नमस्कार दोस्तों, मैं Umang कुमार सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel exam nagri में। और दोस्तों, अगर थोड़ा सा भी लग रहा है कि मेरे इस स्पेक्ट्रम सीरीज़ से या लुसेंट सीरीज़ से आपको फ़ायदा हो रहा हो तो प्लीज़ ज़रा वीडियो को लाइक ज़रा कीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों को, क्योंकि देख ही रहे हैं आप लोग रेलवे की क्या स्थिति है, रेलवे में आ, कैसे जो है विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, रिजल्ट में मुझे नहीं पता हेराफेरी हुई है या नहीं हुई है। तो आप लोग आगे पीसीएस के लिए भी जा सकते हैं, कोई भी पीएससी आप भरते हैं, कोई भी पब्लिक सर्विसेज कमीशन का एग्ज़ाम देना चाहते हैं किसी भी स्टेट से, तो उसके लिए थोड़ा लंबा समय मिलता है और धांधली की आशंका थोड़ी कम रहती है, रहती है लेकिन न के बराबर, क्योंकि इसमें हमें मेंस देना पड़ता है। तो बेस आपका मजबूत रहेगा तो सब कुछ ठीक रहेगा। तो मैं जानबूझ के पैरेलल चला रहा हूँ लुसेंट और स्पेक्ट्रम दोनों को। हम लोग संविधान भी पढ़ेंगे, हम लोग इतिहास लगभग आधुनिक भारत चल रहा है, प्राचीन भी पढ़ेंगे, मध्यकालीन भारत भी पढ़ेंगे। हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, एक एक करके सब पढ़ेंगे। चलिए मुद्दे पे आता हूँ। स्पेक्ट्रम का आज हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर 32, जिसका नाम है भारतीय श्रमिक वर्ग आंदोलन। ये श्रमिक कौन होते हैं भाई? जिनको हम लोग लेबर बोलते हैं, जो कि रीढ़ होते हैं किसी भी उद्योग के लिए। बीच में लॉकडाउन हुआ था, सारे श्रमिक जो हैं ज़्यादातर यूपी बिहार से थे, वो लोग क्या थे कि जहाँ काम करते थे वहाँ से चले आए। तो अब कारखाने वाले उनको फ़्लाइट का टिकट दे के, सेकेंड एसी का टिकट दे के, लालच दे के बुला रहे हैं, क्योंकि श्रमिक नहीं रहेंगे तो उद्योग धंधे नहीं चलेंगे। तो ये अध्याय 32, थोड़ा सा मैं आपका एक मिनट एक्स्ट्रा लेना चाहूँगा। क्यों? क्योंकि मैं आगे की रणनीति को बता दूँ कि इसमें कितने चैप्टर हैं और कहाँ हमें ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत है। देखिए आज का दो वीडियो आएंगे। ये पहला वीडियो 32, बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है। देखिए 32 यहाँ से शुरू हुआ और ये 1 2 3 4 5, इसके बाद ख़त्म हो गया। वैसे ही 33 पेज है, ये अध्याय चेंज हो जा रहा है। अब क्या हो रहा है कि स्वतंत्रता के समय और यहाँ पे स्वतंत्रोत्तर विकास, यानी उसके बाद फिर कैसे विकास हुआ। अब यहाँ से क्या हो रहा है कि हमारा मामला चेंज हो रहा है कि कैसे स्वतंत्रता मिल गई और उसके बाद फिर क्या-क्या हुआ। तो अध्याय चेंज हो गया, चैप्टर नंबर 33। तो ये 33 नंबर नवोदित राष्ट्र के समक्ष चुनौतियाँ, ये भी हम लोग पढ़ेंगे। और ये भी जो है उतने ही पेज में है, 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 पेज में है। लेकिन अब जितने भी वीडियो आएंगे, जिस दिन वीडियो आएंगे, दो चैप्टर के दो वीडियो डालूंगा मैं। तो क्यों मैं इतना फास्ट चलना चाहता हूँ, आइए आपको बताता हूँ। देखिए ये सब तो चार पांच छोटे छोटे जितने हैं सब छोटे छोटे चैप्टर हैं, लेकिन जब आप आगे चलेंगे ना दोस्त, चैप्टर नंबर 38 में दो चैप्टर लास्ट के, चैप्टर नंबर 38 और चैप्टर नंबर 39। जी हाँ, ये नेहरू जी जो है ना, ये हम लोग हमें बहुत तंग करने वाले हैं। देखिए नेहरू के नेतृत्व में स्वतंत्रता संग्राम और दूसरा चैप्टर है नेहरू के बाद का भारत। मतलब नेहरू जी थे तब भारत की स्थिति क्या थी, कौन-कौन सी चीज़ें हुई, क्या-क्या चीज़ें सुधार हुई, इतना ना काम करवाया, इतनी चीज़ें हुई थी, इतने सारे परिवर्तन हुए थे कि चैप्टर हमारा बड़ा हो जाता है। देखिए ये चैप्टर नंबर 38 इस बुक का सेकेंड लास्ट चैप्टर है, 38, ये 27 पेज का चैप्टर है, 27 पेज। पेज नंबर से शुरू होता है 623 से और ख़त्म होता है 650 तक, तो 27 पेज। और ये 650 से शुरू होता है नेहरू के बाद का भारत, और ये 130 पेज में है। सोच सकते हैं किताब है, नेहरू के बाद जो भारत की स्थिति है, ये किताब है, तो 130 पेज हम लोग एक बार में नहीं पढ़ेंगे। हम मैं कोशिश करूंगा कि 4 से 5 वीडियो इसके लिए आएंगे, पार्ट 1 2 3 नेहरू के बाद का भारत, और आप, आपको इस पर ज़्यादा जोर दे के पढ़ना पड़ेगा, इससे सबसे ज़्यादा प्रश्न आते हैं। तो इस तरह से हम लोग लगभग 800, साढ़े आठ सौ, आठ सौ अस्सी पेज हम लोग इसमें पढ़ेंगे। उसके बाद फिर जो है आ, कुछ परिशिष्ट हैं तो उनको भी हम लोग बाद में देखेंगे। चैप्टर हमारा 39 तक ख़त्म हो जाएगा। तो आइए बिना देर किए हुए मैं चलता हूँ आपको लेके अपने नोटबुक पे, नोटबुक पे, और देखिए कितने आसानी से हम लोग मज़े में इसको समझने वाले हैं। ये चैप्टर नंबर 32 आप देख सकते हैं, नोट्स आपके सामने हैं। चैप्टर नंबर 32 भारतीय श्रमिक वर्ग आंदोलन शुरू होता है दो सौ बासठ पेज से, जी हाँ, और ख़त्म कहाँ होता है 265 पेज। ये देखिए ये लास्ट है 265 पेज। तो ये मैंने नहीं लिखा था भारतीय श्रमिक वर्ग आंदोलन, तो ज़रा मैं आपके सामने देखिए सब एक मिनट एक्स्ट्रा मैं इसलिए लेता हूँ कि बहुत सारे नए लड़के भी जुड़ते हैं, थोड़ा कैमरा हिल रहा है, बहुत सारे नए लड़के भी जुड़ते हैं, तो उनके लिए थोड़ी सी जो है उन्हें भी साथ में लेके चलना होता है। ये सारे चैप्टर्स जो हैं, ये सारे चैप्टर्स के नाम हैं, जितने चैप्टर्स हमने पढ़े हैं। और फाइनली मैं यहाँ लिख देता हूँ बत्तीस, दो सौ तिरसठ तक हमने पढ़ा था। अब हम कहाँ से चलने वाले हैं, दो सौ। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग ध्यान देंगे, श्रमिक वर्ग आंदोलन चैप्टर 32 ये है दो सौ बासठ से दो सौ पैंसठ।
और नवोदित राष्ट्र के समक्ष चुनौती ये है दो सौ छियासठ से दो सौ अड़सठ। तो देखिए कैसे हम लोग कम से कम पेज में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें पढ़ेंगे और समझेंगे, और मैं आपको गारंटी देता हूँ समझने के बाद आप इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे अगर कोई क्वेश्चन पूछेगा तो आप आराम से जितने शब्द में चाहें उतने शब्द में आंसर दे सकते हैं, उत्तर दे सकते हैं। मैं आपको लिखना बताता हूँ, समझना बत, बताता हूँ, कैसे पढ़ना है बताता हूँ। मैं आपको रटवाता नहीं हूँ कि क्वेश्चन का आंसर दे दिया आप रट लो। तो चलिए चलते हैं पहले बत्तीस नंबर पे, ये कौन सा है, उसके बाद हम लोग तैंतीस भी पढ़ेंगे, तैंतीस हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे, पहले हम लोग बत्तीस नंबर पढ़ लें। चलिए बत्तीस नंबर चैप्टर आपके सामने है। देखिए नाम है इसका भारतीय श्रमिक वर्ग आंदोलन। श्रमिक क्यों आंदोलन करेंगे भाई, श्रमिकों को कहाँ कहाँ समस्या हो सकती है, आप जरा इस चीज़ पे विचार जरूर कीजिएगा। तो देखिए श्रमिकों को एक लेबर के लिए क्या हो सकता है, सबसे पहले तो उससे ज़्यादा काम कराया जाए, ज़्यादा काम करेंगे तब भी समस्या, आठ के बदला बारह घंटा करा रहे हैं, पंद्रह घंटा करा रहे हैं, एकदम बंधुआ मजदूर की तरह। या फिर काम करवा रहे हैं आप उसे पैसे नहीं दे रहे हैं, मतलब उचित मजदूरी नहीं दे रहे हैं, तब भी समस्या। तो चलिए पैसे भी दे रहे हैं, उचित मजदूरी भी दे रहे हैं, पैसे भी दे रहे हैं, उचित मजदूरी भी दे रहे हैं, लेकिन उनका शोषण कर रहे हैं आप, तब भी समस्या, चाहे वो शारीरिक शोषण हो, चाहे वह ज़्यादा काम करवाना शोषण हो, किसी भी तरीके से। तो चलिए थोड़ा सी भूमिका पे हम लोग असर नज़र डालते हैं। ये भूमिका मैंने लिखा है, इस, इसको अगर समझ लीजिएगा तो आगे चैप्टर समझने में आपको परेशानी नहीं होगी, किताब में वही डिटेल में लिखा हुआ है। तो देखिए उन्नीसवीं सदी में हम सभी जानते हैं कि उन्नीसवीं सदी जब शुरू हुआ तब क्या था कि उद्योग धंधे तेजी से जो है फल फूल रहे थे, औद्योगिकरण का दौर था, औद्योगिकरण का दौर था। उन्नीसवीं सदी के प्रारंभ में उद्योग धंधों की नींव पड़ी थी, नए नए उद्योग धंधे बहुत सारे हुए। उसमें कौन कौन सा था, संचार, रेलवे लाइन, कोयला उद्योग। ये अठारह सौ खत्म हो गया, उसके बाद जब जैसे ही अठारह सौ एक शुरू हुआ तो उन्नीसवीं सदी वहीं से शुरू हो गई। संचार, रेलवे लाइन, कोयला उद्योग, इस सब में रोजगार बढ़ा। जूट उद्योग का भी काफ़ी विकास हुआ। तो भाई ये सब उद्योग जो आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, संचार, रेल लाइन, कोयला, तो क्या ऐसे ही चलेंगे? इनके लिए किसकी आवश्यकता होगी? इसके लिए श्रमिकों की आवश्यकता होगी। अब यहाँ पे क्या हुआ, श्रमिक वर्ग की प्रारंभिक समस्या क्या थी? श्रमिकों की जरूरत थी, लेकिन प्रारंभिक समस्या पहले सबसे बड़ी समस्या थी कम मजदूरी, उनको मजदूरी ही कम मिलता था। उसके बाद क्या था, कार्य के लंबे घंटे।
यानी उनको कोई काम करने का उनका फिक्स आवर्स नहीं था, काफ़ी लंबे समय तक जो है अनियमित तौर पे उनसे काम कराया जाता था। इन दोनों के अलावा एक समस्या थी आधारभूत सुविधा का अभाव, है ना। ना उनको रहने के लिए शेड दिया जाता था, एक झोपड़ी पट्टी या अब तो देते हैं, उस समय नहीं दिया जाता था। उसके बाद उनका शोषण। तो ये कुछ चीज़ें हैं, ये कॉमन थिंक, कॉमन थिंकिंग है। जब आप नॉर्मली सोचते हैं तो आपको ये चीज़ याद करने की आवश्यकता नहीं होती है कि एक लेबर क्यों आंदोलन करेगा, क्या कमी आ गई उसको। तो कम मजदूरी, पैसा कम मिल रहा होगा, समय से ज़्यादा काम करवाया जा रहा होगा, जो कुछ सुविधा मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा होगा, या फिर उनका शोषण हो रहा होगा। ठीक है, यहाँ देखिए मैं ऐसे ही आपको बताऊंगा, आपको रटने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद उपनिवेशी शासन तथा भारतीय पूंजीपतियों के द्वारा शोषण होता था। देखिए उस समय क्या था, उपनिवेशी शासन ये जो ब्रिटिश थे ये बड़े-बड़े भारतीय पूंजीपतियों से मिले हुए थे। इनके खिलाफ ये कोर्ट में भी कोई लेबर नहीं जा सकता था क्योंकि सरकार ही उनसे मिली हुई थी। तो उपनिवेशी शासन और भारतीय पूंजीपति एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही मंच पर रह के काम कर रहे थे, दोनों मिल मिली जुली सरकार थी इनकी। इसलिए भारतीय पूंजीपति जो है इनका शोषण करते थे और शोषण के फलस्वरूप क्या होता था कि कोई भी मजदूर श्रमिक आवाज़ नहीं उठा पाता था, क्योंकि उपनिवेशी शासन भी क्या करती थी, पूंजीपतियों को समर्थन देती थी। तो जितनी भी परिस्थितियां हैं, लिखा हुआ है कि उपरोक्त परिस्थितियों के कारण भारतीय श्रमिक वर्ग का आंदोलन स्वतंत्रता संघर्ष से जुड़ गया। देखिए उस समय स्वतंत्रता संघर्ष जोरों पे था, जहाँ तहाँ आंदोलन चल रहा था, तो चार गो मजदूर या पचास गो मजदूर जाके कहीं आंदोलन करेगा तो उसका वैल्यू नहीं है, लेकिन जहाँ पाँच सौ लोग आंदोलन कर रहे हैं स्वतंत्रता संघर्ष के लिए, उसके बीच में, क्योंकि देखिए क्यों स्वतंत्रता आंदोलन से इसे जोड़ा गया, गांधी जी ने भी बहुत प्रयास किया, गांधी जी के भी प्रयास का फल था कि ये आंदोलन जो था श्रमिक आंदोलन, ये स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ गया, क्योंकि इनका मानना था कि ये सब अंग्रेजों की वजह से हो रहा है। गांधी जी ने विश्वास दिला दिया कि अगर फिरंगी हमारे देश से चले गए तो किसी में इतनी हिम्मत नहीं है कि हमसे ज़्यादा काम करवा ले, हमें कम मजदूरी दे, ये सब फिरंगियों की सरकार उन्हीं की है। तो इसीलिए जो है उनके खिलाफ जाने के लिए श्रमिक वर्ग ने क्या किया, स्वतंत्रता संघर्ष के साथ अपने आंदोलन को जोड़ लिया, टैग कर लिया, है ना। आगे देखते हैं। तो ये भूमिका थी, समझ गए, इस भूमिका में कहीं कमी नहीं है, आप डिटेल में इसको चाहे तो लिख सकते हैं। अच्छा, श्रमिक वर्ग के उत्थान हेतु प्रारंभिक प्रयास क्या-क्या हुए। देखिए प्रारंभिक जो राष्ट्रवादी थे ना, जिनको हम लोग उदारवादी भी कहते थे, कांग्रेस में, कांग्रेस में उदारवादियों की संख्या अधिक थी।
तो भारतीय श्रमों, श्रमिक जो थे उनकी मांगों के प्रति ये लोग उदासीन थे। इनका मानना था कि जो चीज़ मांग कर रहे हैं पहले उद्योग धंधे विकसित तो हो जाए भारत में, तभी मांग को पूरा करेंगे। तो श्रमिकों के मांग के प्रति क्या थे, ये उदासीन थे, मतलब उन पर ध्यान नहीं देते थे। ब्रिटिश तथा भारतीय स्वामित्व वाले कारखानों के श्रमिकों को अलग मानते थे। देखिए, ब्रिटिश यानी एक ऐसी कंपनी जो ब्रिटिश सरकार द्वारा या ब्रिटिश कंपनी द्वारा या किसी भी ब्रिटिश व्यापारी द्वारा, अंग्रेजी व्यापारी द्वारा जो कंपनी चलाई जा रही है, उसमें जो मजदूर है और भारतीय स्वामित्व यानी भारतीय स्वामी यानी भारतीय कोई ऑनर है, भारतीय कोई मालिक है किसी कारखाने का, उसके कारखाने में जो श्रमिक थे, दोनों में अंतर माना जाता था, दोनों को अलग माना जाता था। कैसे अलग? काम तो दोनों एक कर रहे हैं, तो क्यों अलग माना जाता था? ये बहुत बड़ा कारण था आंदोलन का। श्रमिक विधान के बनाने के विरुद्ध थे। ये उदारवादी कहते थे कि आज हम लोग श्रमिक विधान जैसे जैसे कह रहे हैं वैसे बनाते चले गए तो कल इनकी एक्स्ट्रा मांगे हो जाएंगी और मांगे हो जाएंगी, ये प्रबंधन करना उचित नहीं होगा कि वो जो मांगे सो उनको दे दो, ये कोई विधान अभी नहीं बनना चाहिए क्योंकि अभी अस्थिरता की स्थिति थी। उसके बाद अठारह सौ इक्यासी, अठारह सौ इक्यानवे के कारखाना अधिनियम का समर्थन नहीं किया गया। ये उदारवादी जो है, प्रारंभिक राष्ट्रवादी, ये राष्ट्रवादी क्या बनेंगे, लेबरे को सपोर्ट नहीं करते थे भारत का। तो ये लोग उदारवादी थे, किसके प्रति उदारवादी थे? भारत के लोगों के नहीं, अंग्रेजों के प्रति उदारवादी थे, उनसे खाली नहीं लड़ने जाते थे, उनका सपोर्ट करते थे। तो अठारह सौ इक्यासी और अठारह सौ इक्यानवे में जो कारखाना अधिनियम आया उसका इस सपोर्ट इन्होंने समर्थन नहीं दिया। आगे देखिए कुछ छोटे मोटे प्रयास हुए, जैसे 1880 में दो चार को नाम आप याद रख सकते हैं, नारायण मेघाजी लोखंडे, इन्होंने क्या किया, Bombay mill and mill hand association की। देखिए कोई भी कारखाना है ना, कोई भी चीज़ का एक एसोसिएशन होता है, एक संघ होता है, जो उनके तरफ से आवाज़ उठाता है, उनसे कंधे से कंधा मिला के चलता है। तो यहाँ पे 1880 में नारायण मेघाजी लोखंडे द्वारा क्या किया, बम्बई मिल एवं मिल हैंड एसोसिएशन की स्थापना की गई। ठीक है, उसके बाद 1899 में क्या हुआ, ग्रेट इंडियन पेनिनसुलर रेलवे की प्रथम हड़ताल आयोजित की गई और इसको जो है तिलक ने यानी बाल गंगा गंगाधर तिलक ने जो है इसका समर्थन किया था। कुछ ही मैंने यहाँ जिक्र किया है। 1878 में भी एक सोराबजी सपुरजी थे, उनके द्वारा एक विधेयक प्रस्तुत किया गया था जो पूर्णतः श्रमिकों के पक्ष में था। तो ये जो कुछ लोग थे ये हमेशा प्रयास करते थे कि श्रमिकों की स्थिति में और ज़्यादा सुधार हो। इन्होंने अलग-अलग प्रयास किए, एक ने एसोसिएशन बना दिया, एक ने ग्रेट पेनिनसुलर रेलवे में भी हड़ताल कर दिया पहली बार, और एक ने लोग सीधे संसद में विधेयक ही पे पेश कर दिया। तो इस पेज को समझने में कहीं आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, बड़े ही साधारण शब्दों में आपको बता रहा हूँ। मैं दावा करता हूँ कि मैं दूसरी कक्षा की जिसको पढ़ने आता हो उस बच्चे को ही बताऊंगा तो उसको चीज़ें याद हो जाएंगी। अगर आपको कैसा लगता है ज़रा मुझे बताइएगा ज़रूर कमेंट में, और अच्छा लगता है आपके कमेंट सुन के मुझे, आपके कमेंट देख के मुझे अच्छा लगता है और मैं कोशिश करता हूं कि मैं सारे के सारे कमेंट का रिप्लाई दूं। ये बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पॉल, जी सुब्रमण्यम अय्यर, ये सब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, इनको आप लोग याद रखिएगा। ये क्या करते थे, इस समय भारतीय श्रमिकों के सुधार हेतु कई नियम कानून बनाए जाने की लगातार मांग करते थे, तभी तो लगातार जेल में भी जाते थे। अब देखिए स्वदेशी आंदोलन के दौरान, स्वदेशी आंदोलन, तो स्वदेशी आंदोलन जब चल रहा था देश में, तो स्वदेशी आंदोलन के दौरान क्या हुआ कि सरकारी मुद्रणालय जहाँ पे पैसे छपते थे या और जूट उद्योग, रेलवे में कई जगह हड़ताल का आयोजन हुआ। अब लोग हड़ताल करने लगे। आज आप हड़ताल जनरली कर्मचारी जो है हड़ताल नहीं कर सकते, नियम ही ऐसा आ गया है कि आपको हड़ताल से एक महीने पहले लिखित तौर पर डिपार्टमेंट को, विभाग को सूचित करना है। हम लोग भी अगर कोई स्ट्राइक करना होता है तो हम लोग पहले सूचित करते हैं, तो डिपार्टमेंट जो है मेन मुखिया को बुला के सबको समझाती है, मत कीजिए ये सब अच्छा नहीं लगता है, तो बंद हो जाता है, मांग पूरी हो जाती है। तो उस समय उन्होंने हड़ताल शुरू कर दिया। बाल गंगाधर तिलक के गिरफ्तारी के पश्चात सबसे बड़ी हड़ताल शुरू हुई, क्योंकि बाल गंगाधर तिलक एक ऐसे व्यक्ति थे जो खुलेआम समर्थन देते थे किसको, श्रमिकों को, किसानों को, राष्ट्रवादियों को, और खुलेआम विरोध करते थे अंग्रेजों का। दो दो इनमें बड़ा खराबी था, इसी चलते ये बार बार जेल गए। उसके बाद आ गया प्रथम विश्व युद्ध, उसके दौरान और उपरांत, यानी प्रथम विश्व युद्ध जब चल रहा था तब और उसके बाद क्या हुआ, तो देखिए मूल्य वृद्धि हुई तथा निर्यात बढ़ने से उद्योगपतियों को लाभ हुआ, किंतु श्रमिकों की मजदूरी न्यूनतम रही। देखिए अब युद्ध के नाम पे इन्होंने क्या किया, बहुत सारी चीज़ों को स्टोर जो कर रखा था उसको युद्ध के नाम पे कि बड़ी मुश्किल से रसद पहुंच रहा है, खाना पहुंच रहा है आपको, तो उनसे बहुत ज़्यादा पैसा लिए जाने लगा। मतलब चीज़ों की जो कीमतें थी उनमें बेतहाशा उछाल देखी गई। चलिए कोई बात नहीं है, निर्यात भी बहुत हुआ, बहुत सारी चीज़ें जो है निर्यात की गई, लेकिन उद्योगपतियों को बहुत लाभ हुआ, लेकिन इन्होंने क्या किया, न्यूनतम जो मजदूरी थी उसको नहीं बढ़ाया। तब गांधी जी का पदार्पण हुआ। गांधी जी ने क्या किया, श्रमिक आंदोलन को स्वतंत्रता आंदोलन से जोड़ने का प्रयास किया। I L O, international labour organisation, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन, इसकी स्थापना से क्या हुआ, नई चेतना का विकास हुआ।
अब देखिए A I T U C, All India Trade Union Congress, A I T U C याद रखिएगा, अखिल भारतीय व्यापार इकाई संघ इसका नाम है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 31 अक्टूबर 1920 को। कभी-कभी स्थापना पूछ दिया जाता है, बस ये जान लीजिए लेबर के लिए ही आया। अध्यक्ष कौन थे? लाला लाजपत राय थे। और महासचिव कौन थे? चमन लाल बजाज थे। प्रश्न हमेशा आते रहते हैं तो जरूर ध्यान में रखिए। लाला लाजपत राय ने पूंजीवाद को साम्राज्यवाद से जोड़ने का प्रयास किया था। यह प्रश्न कभी-कभी आता है कि कौन से व्यक्ति ने जो है सर्वप्रथम भारतीय पूंजीवाद को साम्राज्यवाद से जोड़ने का प्रयास किया, तो उस महापुरुष का नाम था लाला लाजपत राय। साम्राज्यवाद तथा सैन्यवाद पूंजीवाद की जुड़वा संगठन है, ये किसने कहा है? एल एल राय। मैंने शॉर्ट में लिखा है, लाला लाजपत राय ने कहा है। क्या कहा है? साम्राज्यवाद तथा सैन्यवाद दोनों जो है पूंजीवाद की जुड़वा बहन है। उसके बाद तीसरा और चौथा जब अधिवेशन हुआ इसका, उसकी अध्यक्षता जो है सी आर दास ने की थी। उस, उसका ये बदल गए थे। सी आर दास यानी चितरंजन दास का श्रमिकों तथा किसानों के मुख्य आंदोलन से जोड़ने का सुझाव हुआ कि इनको अब जो हमारा आंदोलन चल रहा है उनसे जोड़िए, इन्हें कम मत आंकिए, कृषकों का देश है भारत। अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना हुई। स्थापना कब हुई? 1918 में। किसने की? गांधी जी ने की। और परिणाम ये हुआ इनकी हड़ताल का कि इनकी मजदूर, इन्होंने क्या करवा दिया, मजदूरी में 27.5% की बढ़ोतरी करवाई। जी हाँ, थोड़ा मोड़ा नहीं, 27.5% की बढ़ोतरी इन्होंने करवाई। क्यों, किसने करवाई? गांधी जी ने। कैसे? अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना की, हड़ताल किया 1918 में, और यही टेक्सटाइल मिल में जब हड़ताल हुआ था तो गांधी जी ने जो है गांधी जी के प्रयास के द्वारा जो है सबसे पहले जो वृद्धि हुई 27.5% की वृद्धि हुई। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी, मैंने मेन चीज़ों को समाहित किया है। इस चीज़ का आप लोग जिक्र अपने उत्तर पुस्तिका में कर सकते हैं। ये सब तो एक नंबरिया जो क्वेश्चन होता है उसमें ही पूछा जाता है। आगे चलते हैं। अब देखिए, ट्रेड यूनियन अधिनियम 1926, व्यापार संघों को क्या हुआ, इसके तहत एक यूनियन अधिनियम आया 1926 में। जितने भी व्यापार संघ थे सबको वैध मान्यता मिल गया, पहले नहीं था। नियम तथा कानून संबंधी व्याख्या व्यापार संघों की गतिविधियों को नागरिक तथा आपराधिक गतिविधियों की परिधि से बाहर माना गया। यानी इसको अभी काट दीजिए, नियम तथा कानून संबंधी व्याख्या की गई, पहले ये नहीं था। पहले ऑन द स्पॉट नियम बनता था। आप कैसे पकड़ाए हैं, आंदोलन करते पकड़ाए तो अलग कानून, पत्थर फेंकते हुए पकड़ाए अलग कानून, अपने मर्जी से लोग उस जो सजा दे रहे थे। लेकिन अब इसका क्या क्या लिखित नियम एवं कानून बना ट्रेड यूनियन अधिनियम 1926 के तहत। उसके बाद क्या हुआ, व्यापार संघ जो थे उनकी गतिविधियों को नागरिक तथा आपराधिक गतिविधियों की परिधि से बाहर माना गया। अब इसे आपराधिक आपराधिक जो है मामला नहीं माना जाएगा, आपराधिक गतिविधि नहीं माना जाएगा, अब शांतिपूर्ण जो है अपनी बात रख सकते हैं, ये क्लियर किया गया। उसके बाद आया श्रमिक अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस, छब्बीस के बाद। इसका एक और नाम है श्रमिक विवाद अधिनियम। इसका एक और नाम है श्रमिक विवाद अधिनियम। विवाद समाधान जो भी होते थे उनकी जांच एवं परामर्श आयोग की स्थापना जो है अनिवार्य कर दी गई। अब कहा गया कि जहां जहां विवाद होगा वहां वहां जो है तुरंत एक जांच एवं परामर्श आयोग की स्थापना करके उसको सुलझाया जाए। उसके बाद रेलवे, डाक, पानी, विद्युत उद्योग में हड़ताल पूर्व कम से कम एक माह पूर्व लिखित सूचना प्रशासन को देना अनिवार्य है। ये सब तो नेसेसरी चीज़ें हैं भाई, रेलवे है, डाक है, पानी है, विद्युत है, ये सबको आप बंदे करवा दीजिए, काम तो कैसे चलेगा। तो एक महीना पहले जो है इन्फॉर्म करना है, सूचना देना है, ताकि वहाँ जो है उस तरह तैयारी दूसरी हो सके। तो ये श्रमिक अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस, तो देखिए क्या हुआ, छब्बीस में मान्यता मिला, नियम कानून बना और आपराधिक गतिविधियों से इसको बाहर कर दिया गया। तीन साल के बाद जब उनतीस आया तो उनतीस में क्या किया गया कि उनतीस को में विवाद समझ लीजिए, ये उनतीस जो है ऐसा संख्या है जो किसी से नहीं कटता है, तो एक से कटेगा या खुद से कटेगा। तो उन्नीस सौ उनतीस यानी विवाद है ना, इतना याद रखिए, विवाद, श्रमिक विवाद है ये। जो भी विवाद होगा उसके लिए एक आयोग की स्थापना की जाएगी, वो सुलझाएंगे। ये रेलवे, डाक, पानी, विद्युत जो भी नेसेसरी सेवा है उन उसमें जो है हड़ताल से पूर्व आपको कम से कम एक महीना पूर्व सूचना प्रशासन को देनी होगी। यही चीज़ अधिनियम था। ये सब छोटे छोटे प्रयास हुए। अब मेरठ षड्यंत्र केस उन्नीस सौ उनतीस, ये क्या है भाई? तो देखिए, व्यापार संघों में क्रांतिकारी एवं सैनिक भावना का विकास हो गया। अब लोगों को लगने लगा कि ना बिना तोड़फोड़ किए हुए जलाए हुए नहीं होगा, अब तो सैनिक कार्रवाई ही करनी पड़ेगी तभी कुछ हो सकता है। और उन्होंने ये करके भी दिखाया। तो व्यापार संघ जो थे उनमें क्रांतिकारी एवं सैनिक भावना का विकास होने लगा। बम्बई टेक्सटाइल मिल में छः माह तक लंबी हड़ताल चली, खत्म नहीं हो रहा था, कारखाना बंद होने के कगार पे आ गया। उग्रवादी गतिविधियों भी देखने को मिली तथा व्यापार संघ के बढ़ते आंदोलनकारी क्रियता के कारण सरकार क्या हो गई, चिंतित हो गई। अब लगने लगा कि ना भाई सब तो मारना शुरू कर दिया, तो सरकार चिंतित हो गई। सरकार ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया। उन्नीस सौ उनतीस में क्या किया, जो बड़े बड़े इकतीस श्रमिक नेताओं थे सबको बंदी बना लिया और उस उन पे मेरठ मुकदमा केस कर दिया। कौन कौन लोग थे, कुछ मुजफ्फर अहमद थे, ए डांगे थे, फिलिप सम्राट थे, शौकत उस्मानी थे, ये लोग उसमें सम्मिलित थे। श्रमिक आंदोलन पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ा। जब लोगों को पता चला कि श्रमिक आंदोलन जहां लोग शांतिपूर्ण जो है मांग कर रहे थे, है ना, या फिर शांतिपूर्वक कुछ भी कर रहे थे, उनको अब पुलिस गिरफ्तार कर रही है, तो ये नकारात्मक प्रभाव पड़ा, लोग उससे हटने लगे। 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन में जो है श्रमिकों द्वारा सक्रिय भाग लिया गया। 1931 में ए I T U C में विभाजन हो गया। All India trade union Congress में क्या हो गया? विभाजन हो गया, अलग अलग हो गया। अब भारतीय ट्रेड यूनियन जो है नया संघ बना। एक तो ए I T U C था, ये भारतीय ट्रेड यूनियन I T U बन गया, I T U A भारतीय ट्रेड यूनियन संघ ये बना। तो 1931 में जो है विभाजन हुआ ए I T U C में। ए I T U C के अध्यक्ष कौन थे? लाला लाजपत राय। सचिव कौन थे? सचिन, सचिव जल्दी बताइए। सचिव आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि उन्नीस जो ए I T U C के अध्यक्ष लाला, लाला लाजपत राय थे तो सचिव कौन थे? अब देखिए क्या हुआ आगे। कांग्रेसी सरकार के समय क्या हुआ, उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतीय चुनाव हुए, बहुत बहुमत से कांग्रेस जीती, लेकिन इसमें साथ किसने दिया? भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस का जो है इसमें उनको पूर्ण समर्थन मिला था। तो ये चीज़ हो गई। कैसे हुआ? यूनियन अधिनियम, ट्रेड यूनियन अधिनियम 1926 आया, मान्यता मिल गई, कानूनी नियम एवं कानून संबंधी व्याख्या किया गया और आपराधिक गतिविधि से बाहर कर दिया गया। किसको? आंदोलन को। फिर उन्नीस सौ उनतीस आया, विवाद बढ़ने लगा, मन बढ़ने लगा, तो विवाद अधिनियम आया। इसमें विवाद पर कंट्रोल करने के लिए जो है कोई भी विवाद होगा तो उसके लिए अलग से आयोग बना के उसकी, उसको सुलझाया जाए। और रेलवे, डाक, पानी, विद्युत ये नेसेसरी सेवा को पे हड़ताल करने से एक महीना पूर्व जो है सूचना देना अनिवार्य है। और उसके बाद मेरठ षड्यंत्र केस, जब सरकार उब गई और देखी भाई अब मामला गड़बड़ा रहा है, तो उन्होंने क्या किया, जल्दी जल्दी जेल में ठूसना शुरू कर दिया, है ना। तो इस तरह से 1931 में विभाजन हो गया और विभाजन में क्या बना, भारतीय ट्रेड यूनियन संघ। पहले क्या था, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन संघ, अब भारतीय ट्रेड यूनियन संघ हो गया। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जो प्रांतीय चुनाव हुए कांग्रेस में, उसमें जो है भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस जो थी उस उन्होंने उनका क्या किया, समर्थन कर दिया। तो ये सारी चीज़ें हैं। आगे चलते हैं। विश्व युद्ध के समय और उपरांत द्वितीय विश्व युद्ध, पहला विश्व युद्ध में आपने देखा था क्या हुआ था। प्रारंभ में श्रमिक नेताओं द्वारा युद्ध का विरोध किया गया। उन्होंने कहा कि द्वितीय विश्व युद्ध होना ही नहीं चाहिए, भारत को शामिल होना ही नहीं चाहिए। 1941 में क्या हुआ, रूस जब सम्मिलित हो गया तो अब लोग जो है इसे लोगों का युद्ध कहने लगे, पब्लिक वॉर कहने लगे और सबने समर्थन करना शुरू कर दिया। साम्यवादी जो थे वो भारत छोड़ो आंदोलन से अलग हो गए। शांतिपूर्ण औद्योगिक नीति का उन्होंने वकालत किया।
जो औद्योगिक नीति आई थी, इंडस्ट्रियल पॉलिसी, तो उस, उसको उन्होंने फॉलो किया। 1945 में बम्बई तथा कलकत्ता के बंदरगाहों पर मजदूरों का पूरा विद्रोह हुआ और हड़तालें हुई, बहुत नुकसान हुआ था। पोस्ट ऑफिस, रेलवे, जितने अन्य प्रतिष्ठान थे सब में हड़ताल कर दिया इन्होंने। तो देखिए विद्युत विश्व युद्ध के बाद स्थिति बहुत भयावह थी। उसका स्वतंत्रता जब मिल गई तो राजनीतिक विचारधारा से प्रेरित होकर श्रमिक आंदोलन का ध्रुवीकरण हो गया। अब राजनीति का समावेश हो गया उसमें, तो धीरे धीरे जो है श्रमिक आंदोलन कमजोर पड़ गया। तो कुछ आंदोलन क्यों हुआ है ना, उसकी भूमिका है ना, क्या-क्या समस्याएं थी, तो ये सब जो है कैसे ए I T U C बना, स्वदेशी आंदोलन के पश्चात क्या सा समय था, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान क्या-क्या हुआ। कुछ चीज़ें तो दो चार दो चार लाइन ही मैंने लिखी है, ये देखिए इतना सारा बन गया। आप कहीं भी इसको सजा के नोट्स के थ्रू अगर आप बना लेते हैं अच्छा नोट्स, तो देखिए आपके लिए खुद हेल्पफुल होगा। और केवल बनाइए नहीं, लिखते समय ज़रा उसको पढ़िए, आपको याद हो जाएगा। तो दोस्तों, तो इसी के साथ हम लोग जो है इसको ख़त्म करेंगे और ये अध्याय 33 में अगले वीडियो में शुरू करूँगा। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बहुत इंटरेस्टिंग। अब यहाँ से पूरा इंटरेस्टेड चालू हुआ क्योंकि देश हो गया है आज़ाद, और देश हो गया है आज़ाद तो अब आज़ादी के समय क्या-क्या हुआ, कैसे कैसे क्या-क्या, कैसे बंटवारा हुआ, कैसे मंत्रालय मिला, सब हम लोग इस 33 चैप्टर में पढ़ेंगे। थोड़ा सा मैं पानी पी के आता हूँ और दूसरा वीडियो बनाता हूँ, तब तक आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए, नोट्स तैयार कीजिए। Thank you very much.